नमस्कार, कलश कंपनी में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और आज हम यहाँ पर एक खीरे के खेत पर खड़े हुए हैं तो हम किसान भाई से बात करते हैं। किसान भाई नमस्कार, सबसे पहले आपका नाम बताइए, कहाँ के रहने वाले हो, ये कहाँ है, जिला राजस्थान।
नमस्कार। चमनालाल धाकड़ मालीखेड़ा बेगू तहसील में चित्तौड़गढ़
जी हाँ किसान भाई, आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, आज हम जमुना लाल जी धाकड़ के खेत पर खड़े हुए हैं, जो गांव मालीखेड़ा, तहसील बेगू, जिला चित्तौड़गढ़, राजस्थान के अंदर है। इन्होंने ये खीरा लगाया है, तो हम बात करते हैं कौन सी कंपनी का खीरा लगाया है।
कलश कंपनी का तेरह जीरो एक variety लगाई है।
तेरह जीरो एक variety है। ये कब लगाई साहब आपने?
ये अक्टूबर को।
आठ आठ अक्टूबर को।
हाँ।
जी हाँ जी हाँ किसान भाई, आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, ये 8 अक्टूबर को हमारे किसान भाई ने लगाया है। और आज हम दिनांक की बात करते हैं तो आज 2 दिसंबर है, लगभग एक चौपन दिन की variety हो गई है। चौपन दिन का पौधा है ये, देखिए आप इसमें। और इसकी लंबाई की बात करें तो साढ़े पाँच से छः फीट अभी पौधे की लंबाई है। और यहाँ पर हम जो तेरह जीरो एक देख रहे हैं, ये देखिए कलश कंपनी का ये खीरा है जो ओपन में लगा हुआ है। इसको आप डबल पर्पज से लगा सकते हो, पॉली हाउस में भी लगा सकते हो और इसको आप बाहर भी लगा सकते हो। यहाँ जमुना लाल जी ने इसको बाहर लगाया है। जमुना लाल जी, कैसा लगा आपको ये खीरा?
बहुत अच्छा लगा है सर।
अभी उत्पादन की बात करें तो क्या कैसा उत्पादन आ रहा है आपको?
उत्पादन हर एक दिन छोड़ एक दिन तुड़ाई कर रहे हैं सर।
अभी तक कितना खीरा आपने बेचा है इसके अंदर?
अब ये इक्कीस बाईस क्विंटल बेचा है
क्या रेट मिल रहा है बाजार में आपको?
सर। बीस बाईस तेईस के लगभग बिक रहा है सर।
जी हाँ किसान भाइयों, मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे जो है ये अभी चौपन दिन की ये फसल हो चुकी है। इधर दिखाइए भैया। और यहाँ जो है जमुना लाल जी ने इसको लगभग दो टन के आसपास ये खीरा बेचा है। इक्कीस सौ बाईस सौ किलो बता रहे हैं, दो टन हो गया है। और अभी बीस से पच्चीस रुपए किलो के बीच में ये इनको रेट मिल रहा है बाजार के अंदर। बहुत ही शानदार variety है किसान भाइयों। इस variety में आपको सबसे अधिक ध्यान ये रखना है किसान भाई, ये high yielding variety है, ये ज़्यादा उत्पादन देने वाली variety है, तो इसमें हमको खुराक का ज़्यादा ध्यान रखना है। इधर दिखाइए भैया, तो इस variety को खुराक ज़्यादा चाहिए, खुराक ज़्यादा चाहिए तभी जाके देखिए आप फलों की संख्या देखिए, एक पौधे के अंदर कितने फल आ रहे हैं। इधर देखिए आप, बहुत ही भयंकर इसके अंदर फल आ रहे हैं एकदम। ये बहुत शानदार variety है जो आपको अभी कितनी तोड़ाइयाँ हो गई साहब इसमें?
अब पाँच चौथी तुड़ाई हुई सर।
चौथी तोड़ाई हो गई। देखिए किसान भाई, ये जो है चौपन दिन का पौधा है, इसके अंदर चार तोड़ाई हो गई, यानी इक्कीस सौ किलो या दो टन के आसपास इसका खीरा अभी निकल चुका है। बहुत ही शानदार variety, आप आगे देखिए इधर। और अभी मौसम में ये जो बहुत खराब चल रहा है, चार पाँच दिन से बादल हो रहे हैं, बारिश हो रही है, तो इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आया है। तो बहुत ही शानदार ये तेरह जीरो एक high yielding variety है सब किसान भाई, इसको देखिए आप। और विशेष तौर पर यही ध्यान रखेंगे, अगर आप तेरह जीरो एक कलश का ये variety लगा रहे हो तो इसमें आपको जो है खुराक बहुत ज़्यादा देना पड़ता है, न्यूट्रिशन बहुत ज़्यादा देना पड़ता है। ये बंच में आती है variety, देखिए आप कितनी शानदार variety है। तो किसान भाइयों, इस variety को आप कभी भी किसी भी मौसम में लगा सकते हैं, बहुत ही शानदार variety है। और जमुना लाल जी, आप किसान भाइयों के लिए कुछ कहना चाहोगे?
बहुत अच्छा कलश कंपनी का ये खीरा लगाओ। एम आर एफ भी कम कम पैसों में भी सीड्स मिल जाता है खर्चा भी कम आता है।
जी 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 हाँ किसान भाइयों, यहाँ पर जमुना लाल जी ये कह रहे हैं कि अगर आप ये खीरा लगा रहे हो कलश कंपनी का तेरह ज़ीरो एक, ये डबल पर्पज वाला खीरा है, इसको आप पॉली हाउस में भी लगा सकते हो और अंदर भी लगा सकते हो। कम खर्चे में आप इससे ज़्यादा पैदावार ले सकते हो, ज़्यादा पैसा कमा सकते हो। इसी के साथ किसान भाइयों बहुत बहुत धन्यवाद।